गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम JEE का एमटीएस का पेपर करने जा रहे हैं, DCM का, ठीक है। तो फर्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रहा है, which of the following statement is incorrect. आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, S N C L two plus H G C L two can not exist together in aqueous solution. तो देखिए, अगर हम बात करें S N C L two plus H G C L two को अगर एक साथ लेते हो आप, तो उस कंडीशन में S N C L two जो है वो किसमें चला जाएगा, S N C L four में चला जाएगा, S N C L four में चला जाएगा। और बाद में ये वाला जो है, ये वाला ऑक्सीडाइज हो गया, प्लस टू से प्लस फोर में चला गया, तो इसका मतलब एच जी प्लस टू वाला जो है वो रिड्यूस होकर किसमें चला जाएगा, H G two C L two के अंदर चला जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा कि ये दोनों एक साथ सॉल्यूशन के अंदर क्या नहीं कर पाएंगे, एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इन दोनों के बीच में आपस में रिएक्शन हो जाएगी, रेडॉक्स रिएक्शन अकर हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये वाला स्टेटमेंट आपका क्या है, सही है। सेकंड स्टेटमेंट देखिए क्या कह रहा है, acidic strength of oxy acid of phosphorus decreases with increase in oxidation state, ठीक है ना। स्टैंडर्ड प्रॉब्लम बेटा, आपको मालूम होना चाहिए कि अगर बात करूं H G P O two, H three P O two, H three P O four, ठीक है ना, H three P O three and H three P O four की अगर बात करूं तो एसिडिक कैरेक्टर का ऑर्डर ये वाला आता है, ठीक है ना। इन जनरल ऑक्सी एसिड के अंदर क्या होता है कि जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा होती है उसका एसिडिक कैरेक्टर क्या होता है, ज्यादा होता है। लेकिन इसमें उल्टा है, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आपके पास प्लस वन आ रही है, इसकी आपके पास प्लस थ्री आ रही है, इसकी आपके पास कितनी आ रही है, प्लस फाइव आ रही है। तो यहाँ पे वैसे तो आपके पास क्या होनी चाहिए, इसकी ऑक्सीजन स्टेट ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है ना। ऑक्सीजन स्टेट ज्यादा, इसका मतलब इसका एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा होना चाहिए, लेकिन एक्चुअली में आपके पास एसिडिक कैरेक्टर का ऑर्डर आपके पास कौन सा आता है, ये वाला आता है। इसका बेसिक रीजन क्या है कि अगर मैं इसका H plus हटाऊं, देखो ध्यान रखिए एसिडिक कैरेक्टर चेक कैसे करते हैं, H plus हटा के नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी देखते हैं। तो अगर मैं इसका H plus हटाऊं तो एस थ्री पी ओ फोर का स्ट्रक्चर, S three P O two का स्ट्रक्चर ये वाला होता है, ओ एच एच एच, ठीक है ना। इसका अगर H plus हटाऊंगा तो यहाँ पे P double bond O, यहाँ पे O minus H और यहाँ पे H, ठीक है ना। इसमें सीधा सीधा रेजोनेंस हो जाएगा, बाकी अदर केस में आपके पास क्या हो जाएगा, क्रॉस कॉन्जुगेशन हो जाएगा। और क्रॉस कॉन्जुगेशन की वजह से आपके पास क्या होगा, ये वाला एनाइन, इसका एनाइन जो है वो ज्यादा स्टेबल होगा, ज्यादा स्टेबल होने की वजह से इसका एसिडिक कैरेक्टर का ऑर्डर ये वाला आएगा। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, acidic strength of oxy acid और phosphorus decreases with increase in oxidation state, सही बात है, because number of inequivalent resonating structure of resulting anion increases, ठीक है ना। तो इनइक्विवेलेंट रेजोनेटिंग, देखो number of equivalent resonating structure बढ़ते हैं तो स्टेबिलिटी क्या होती है, बढ़ती है, लेकिन इसमें उल्टा हो गया, इनइक्विवेलेंट हो गया, जिसका मतलब स्टेबिलिटी आपके पास क्या होगी, घट जाएगी, इसका मतलब एसिडिक कैरेक्टर क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो सेकंड वाली बात भी क्या है, सही। थर्ड वाली बात क्या कह रहा है, magnesium have higher ionization energy than aluminium. देखो मैग्नीशियम जो आता है वो सेकंड ए के अंदर आता है, जबकि एल्यूमिनियम है थर्टीन ग्रुप का एलिमेंट है, ठीक है ना। तो अगर मैं सेकंड एंड थर्ड की अगर बात करूं तो सेकंड ग्रुप की आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू थर्ड के मुकाबले में क्या होती है, ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि इसमें S2 से इलेक्ट्रॉन को हटाना होता है, जबकि इसके अंदर आपके पास क्या होता है, S2 P1, पी से इलेक्ट्रॉन को हटाना होता है, तो एस से इलेक्ट्रॉन को हटाना थोड़ा सा मुश्किल है, इस वजह से आपके पास क्या होगा, Mg के आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू क्या होती है, ज्यादा होती है। आगे क्या कह रहा है फोर्थ स्टेटमेंट, मतलब थर्ड वाला सही है, फोर्थ स्टेटमेंट क्या कह रहा है, electronegativity on Pauling scale is greater than electronegativity on Mulliken scale. देखो इन दोनों में जो रिलेशन होता है, अप्रोक्सीमेट रिलेशन होता है, XP is equal to XM divide by 2.8 के अप्रोक्सीमेटली आता है, ठीक है ना। तो यहां से हम ऐसे कह सकते हैं XM जो होगा वो 2.8 टाइम्स ऑफ XP होगा, ठीक है ना। इसका मतलब XM की वैल्यू जो है वो XP के मुकाबले में क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए। लेकिन यहां पे उल्टा कह रहा है कि electronegativity on Pauling scale is greater than electronegativity on Mulliken scale, तो मतलब ये वाला स्टेटमेंट आपके पास क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो फोर्थ वाला स्टेटमेंट आपके पास क्या होगा, फॉल्स हो जाएगा, ठीक है बेटा। चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम करते हैं। अगला प्रॉब्लम देखिए, नेक्स्ट प्रॉब्लम देखो, ये वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, जरा ध्यान दीजिए। यहां पे प्रॉब्लम ये कह रहा है mixture, two litre mixture of nitrous oxide and nitric oxide at STP have mean molecular weight 39.8 दे रखा है, ठीक है ना, मीन मोलिकुलर वेट दे रखा है। मिक्सचर बेसिकली आपके पास किसका दे रखा है, एक तो N2O का प्लस साथ में आपके पास किसका दे रखा है, NO का मिक्सचर दे रखा है, ठीक है, इसका मिक्सचर दे रखा है, इसका 2 लीटर है टोटल, ठीक है। आगे क्या कह रहा है कि इसका मीन मोलिकुलर वेट जो है वो 39.8 के बराबर दे रखा है। अब देखो मीन मोलिकुलर वेट का फॉर्मूला 39.8 बराबर किसके होगा, ये तो आपको पता है M1 N1 plus M2 N2 divide by क्या आएगा, N1 plus N2 के बराबर आएगा। और हम यहाँ पे N1 और N2 को क्या मान रहे हैं, N1 को number of moles of N2 मान रहे हैं, जबकि N2 को क्या मान रहे हैं, number of moles of NO मान रहे हैं, ठीक है ना। तो यहां से कंक्लूड करो, देखो यहाँ पे 39.8 that will equal to किसके बराबर होगा, M1। देखो N2 का अगर बात करें तो N2 का मोलिकुलर वेट कितना आएगा बताइए, नाइट्रोजन का कितना तो 14 टू जाकर तो 28 प्लस 16 कितना होगा 44, तो यहाँ पे कितना आएगा 44 इंटू N1 plus साथ में M2 का कितना आएगा बताइए, M2 क्या है अपने पास NO है, NO का मतलब क्या होगा 14 प्लस 16 कितना होगा 30, तो यहाँ पे क्या आएगा 30 N2 divide by आपके पास क्या आएगा N1 plus N2 के बराबर आएगा। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किए तो 39.8 N1 plus 39.8 N2 is equal to कितना आएगा 44 N1 plus 30 N2 के बराबर आएगा। इसको इधर भेजिए, देखिए आप क्या कर लीजिए N2 को इधर भेजिए, ठीक है ना, N2 को इधर भेजोगे तो 39.8 में से अगर मैं 30 हटा देता हूं तो यहां पे कितना बचेगा 9.8 N2 बच जाएगा, वो किसके बराबर होगा। अब 39.8 को इधर भेज दी तो 44 में से आप क्या कर लोगे, आप 44 में से एक तरह से 39 पॉइंट आप 8 घटा दोगे तो यहाँ पे वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेटली 4.2 N1 के बराबर आएगी, ठीक है ना। तो यहां से N2 divide by N1 का रिलेशन निकाल सकते हैं, N2 divide by N1 का रिलेशन क्या आएगा 4.2 डिवाइड बाय कितना आएगा 9.8 के बराबर, ठीक है। इसको पॉइंट पॉइंट को हटा दीजिए, आप इसको डिवाइड कर लीजिए 2 से 2 से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे कितना आएगा 21 डिवाइड बाय कितना आएगा अपने पास ये जो होगा 21 डिवाइड बाय 49 और 7 से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा आपके पास 3 डिवाइड बाय 7, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि N2 divide by N1 का जो रेशियो आएगा वो आपके पास कितना आएगा, एक तरह से 3 डिवाइड बाय 7 के बराबर आएगा, ठीक है ना। तो एक रिलेशन रिलेशन यहाँ पे कंक्लूड हो चुका है, ठीक है ना। तो पहले नंबर ऑफ मोल्स का जो रिलेशन आएगा इसमें N2 divide by N1 is equal to कितना आएगा, इस डाटा के हिसाब से आपके पास कितना आएगा, 3 डिवाइड बाय 7 के बराबर आ जाएगा। अब देखिए यहां से हमने ये निकाल चुके N2 divide by N1 is equal to कितना आएगा, 3 डिवाइड बाय 7 के बराबर आ गया। अब देखो यहां पे क्या कह रहे हैं कि 2 लीटर मिक्सर लिया नाइट्रस ऑक्साइड का, 2 लीटर, ठीक है ना। तो इसका मतलब N2 का कितना होगा, देखो मिक्सर अपने पास N2 का वॉल्यूम जो होगा वो किसके बराबर होगा, जाहिर सी बात है इसके मोल के रेशियो में कन्वर्ट हो जाएगा। तो N2 total moles हम यहाँ पे कितना मान रहे हैं, 3 प्लस 7 कितना होगा, 10, ठीक है ना। इसमें N2 का, N2 का मतलब क्या होगा, हमने N1 माना था N2 को, तो इसका कितना आ रहा है, 7 आ रहा है, तो 10 में से 7 किसका है, N2 का है, लेकिन टोटल कितना है, 2 लीटर है। तो यहां से ये वाली वैल्यू आएगी आपके पास 1.4 लीटर के बराबर आ जाएगी, ठीक है ना। इसका मतलब ये हुआ कि N2 का वॉल्यूम जो होगा मिक्सचर के अंदर 1.4 लीटर के बराबर होगा। सेम अब टोटल वॉल्यूम जो था वो कितना था अपने पास, टोटल वॉल्यूम अपने पास 2 लीटर था, उसमें से 1.4 लीटर किसका है, N2 का है, तो NO का कितना होगा, 0.6 लीटर के बराबर हो जाए, ठीक है ना। तो ये दोनों के वॉल्यूम आ गए मिक्सचर के अंदर। अब आगे क्या कह रहा है कि when this mixture is passed over red hot copper tube, both dissociate to give nitrogen oxygen gas, the total volume of nitrogen and oxygen obtained at STP, ठीक है ना। पूछा गया प्रॉब्लम क्या है, जरा ध्यान दिए कि अगर आप इसको हीटअप करते हो N2 को, तो N2 को हीटअप करोगे तो क्या बनाएगा, N2 plus साथ में क्या बनाएगा, हाफ O2 बनाएगा। सिमिलरली NO को अगर आप हीटअप करोगे तो NO को हीटअप करोगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, N2 plus साथ में क्या बन जाएगा, O2। Balance करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, हाफ, और यहाँ पे भी क्या आएगा, हाफ, ठीक है। अब देखो आपको बताना है कि मिक्सचर के अंदर टोटल नाइट्रोजन का वॉल्यूम कितना आएगा और आपके पास कितना आएगा, ऑक्सीजन का वॉल्यूम कितना आएगा, ये प्रॉब्लम के अंदर पूछा गया। अब देखो N2 जो है स्टार्ट में कितना देगा, 1.4 लीटर, N2 1.4 litre है, ठीक है ना। तो अब स्टोकियोमेट्री देखोगे तो अगर इसका 1 लीटर तो इसका कितना बनेगा, 1 लीटर, इसका मतलब इसके यहाँ पे कितना बनेगा, 1.4 लीटर, और यहाँ पे आपके पास कितना बनेगा, इसका हाफ बनेगा, तो 1.4 का हाफ कितना होगा, 0.7 लीटर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो एक चीज तो ये वाली आ गई। अब NO की अगर बात करें तो NO का स्टार्ट में कितना दे रखा है, 0.6 लीटर दे रखा है, ये वाला 0.6 लीटर है, तो इसका मतलब N2 कितना बनेगा, 0.3 लीटर बन जाएगा, और यहाँ पे आपके पास कितना बनेगा, 0.3 लीटर। अब आपको पूछा गया क्या है, टोटल वॉल्यूम ऑफ नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन का अगर टोटल वॉल्यूम की अगर बात करूं ना, तो यहाँ पे देखो नाइट्रोजन कितना आ रहा है, 1.4 यहां से आ रहा है ऊपर वाली रिएक्शन से, और सेकंड वाली रिएक्शन से कितना आ रहा है, 0.3 आ रहा है। इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना आएगा, 1.7 लीटर के बराबर है। तो नाइट्रोजन ऑब्टेन होगा वो कितना होगा, 1.7 लीटर के बराबर हो जाएगा। सेम अगर ऑक्सीजन की बात करूं तो ऑक्सीजन में यहाँ पे ऊपर वाली रिएक्शन से कितना आ रहा है, 0.7 लीटर, और नीचे वाले रिएक्शन से कितना आ रहा है, 0.3 लीटर। तो टोटल वॉल्यूम जो होगा वो कितना आएगा, 1 लीटर के बराबर आएगा। तो नाइट्रोजन जो है ऑब्टेन जो होगा वो 1.7 लीटर ऑब्टेन होगा, और ऑक्सीजन जो ऑब्टेन होगा वो 1 लीटर के बराबर होगा। इसका मतलब आपका आंसर कौन सा आएगा, सेकंड वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है भाई। आगे देखिए, नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए बेटा, थर्ड प्रॉब्लम देखिए। तो बेटा थर्ड प्रॉब्लम क्या कह रहा है, जरा ध्यान दीजिए। The structure of mixed oxide is CCP, ठीक है ना, मिक्स्ड ऑक्साइड का स्ट्रक्चर सीसीपी की फॉर्म में दे रखा है, ठीक है। The cubic unit cell of mixed mixed oxide is composed of oxide ion, मतलब सीसीपी किसको ऑक्यूपाई कर रहा है, एक तरह से O minus two को ऑक्यूपाई कर रहा है, O minus two CCP को ऑक्यूपाई कर रहा है। One fourth of tetrahedral void are occupied by divalent ion, ठीक है ना। वन फोर्थ जो पार्ट है वो टेट्राहेड्रल वॉइड का किसके द्वारा ऑक्यूपाई हो रहा है, डाइवेलेंट आयन ए के द्वारा ऑक्यूपाई हो रहा है, और ऑक्टाहेड्रल वॉइड जितने भी प्रेजेंट है वो किसके द्वारा ऑक्यूपाई हो रहा है, बी के द्वारा ऑक्यूपाई हो रहा है। देखिए तो मैं यहाँ पे ऑक्साइड लेता हूं, ओ माइनस टू ले लिया, जरा ध्यान दीजिए डाइवेलेंट आयन कौन सा है, ए प्लस टू है, और मोनोवेलेंट आयन आपके पास बी प्लस वन दे रखा है। अब जरा ध्यान दीजिए, ओ के number of atoms by the way मैं कितना मान लेता हूं, एन मान लेता हूं, ठीक है ना। तो नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होंगे आपके पास, टू एन के बराबर होंगे। लेकिन ये क्या कह रहा है कि ए प्लस टू जो ऑक्यूपाई कर रहा है वो वन फोर्थ ऑक्यूपाई कर रहा है, तो इसका कितना करोगे, वन बाई फोर्थ पार्ट कर लोगे। अब यहाँ पे total number of N atom है, तो नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने आएंगे, एन के बराबर, और इसमें कंप्लीटली जो है वो बी प्लस जो है वो किसको ऑक्यूपाई कर रहा है, ऑक्टाहेड्रल वॉइड को ऑक्यूपाई कर रहा है। अब इनका अगर रेशियो निकालोगे तो यहाँ पे कितना आएगा, वन बाई टू, तो यहाँ से क्या आएगा, one ratio one by two ratio one के बराबर, तो बैलेंस करोगे तो यहाँ पे two ratio one ratio two के बराबर आएगा। अब इसको ढंग से लिखोगे, ए को पहले लिखो तो ए तो क्या आएगा, वन आएगा, और बी आपके पास कितना आएगा, ट्वाइस आ जाएगा, और ओ कितनी बार आएगा आपके पास, टू टाइम्स आएगा। तो इसका मतलब इसका फॉर्मूला जो बनेगा वो आपके पास A one B two O two के बराबर बनेगा, तो इसका मतलब आंसर आपका फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है बेटा। चलो नेक्स्ट चलिए फोर्थ प्रॉब्लम देखिए। देखो इनऑर्गेनिक CHEMISTRY का अच्छा प्रॉब्लम है, बहुत बार पूछा जाता है ये वाले प्रॉब्लम, ध्यान दीजिए। Na two B four O seven dot ten H two को हीटअप करोगे, देखो Na two B four O seven dot ten H two को हीटअप करते हो तो ध्यान दे यहाँ पे मेटाबोरेट बनता है, प्लस साथ में आपके पास बी टू ओ थ्री का भी फॉर्मेशन होता है, तो बोरिक एनहाइड्रेट प्लस साथ में सोडियम मेटाबोरेट प्लस साथ में H2 का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, स्टैंडर्ड रिएक्शन है। अब देखो आपको यहाँ पे क्या कह रहा है, एक्स, एक्स अपने पास क्या होगा, बी टू ओ थ्री आ गया, ठीक है। अब बी टू ओ थ्री को अगर क्रोमियम के ऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराओ, जब भी बोरिक एनहाइड्रेट को अगर आपके पास डी ब्लॉक एलिमेंट के मेटल मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्शन कराते हो तो आपके पास प्रोडक्ट जो बनता है वो डी ब्लॉक एलिमेंट के मेटल आयन का मेटाबोरेट का फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहाँ पे आपके पास क्या बनेगा, मेटाबोरेट जो होता है आपके पास क्या होगा, बी ओ टू माइनस वन, और यहाँ पे क्या पड़ा है आपके पास, सी आर प्लस थ्री पड़ा है। इसको अगर बैलेंस करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, सी आर बी ओ टू का होल थ्राइस बन जाएगा। मतलब यहाँ पे जो वाई वाला प्रोडक्ट जो बनेगा वो आपके पास सी आर बी ओ टू का होल थ्राइस वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। ऐसा देखो एक्स क्या है अपने पास, बी टू ओ थ्री है, ठीक है ना, तो बी टू ओ थ्री इन दोनों के अंदर आ रहा है, तो फर्स्ट और सेकंड आंसर नहीं हो सकता। फिर बाद में पूछा गया कि वाई क्या है, तो वाई इसके अंदर क्या है, C R B R two B R B O two का होल थ्राइस, तो मतलब इसके अंदर आ रहा है, इसका मतलब आंसर जो होगा आपके पास कौन सा होगा, थर्ड वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। आगे चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए बेटा, अब देखो पैराग्राफ वाली प्रॉब्लम, देखो अच्छी प्रॉब्लम है, जरा ध्यान दे। यहाँ पे क्या करें, substance X dissociated by two parallel reaction. देखो आपको मालूम होना चाहिए पैरेलल रिएक्शन के बारे में, तो पैरेलल रिएक्शन की अगर मैं बात करूं कि पैरेलल रिएक्शन के अंदर ध्यान देना, जब ए जो है यहाँ पे ए दे रखा है, एक बार देख लीजिए यहाँ पे एक्स दे रखा है, ठीक है ना। एक्स जो है वो किसके अंदर जा रहा है, एक तो एक्स जा रहा है आपके पास एक्स वाई गैस के अंदर जा रहा है, और दूसरा आपके पास कितने जा रहा है, जेड गैस के अंदर जा रहा है, ठीक है। ये दो रिलेशन दे रखे हैं। इस रिएक्शन के लिए ए की वैल्यू दे रखी है, ई वन की वैल्यू दे रखी है, ठीक है ना। इस रिएक्शन के लिए ए टू की वैल्यू दे रखी है, ई ए टू की वैल्यू आपके पास दे रखी है, ठीक है ना। अब पूछा गया क्या है, the temperature at which net activation energy for the dissociation of X will be 10.5 kilo calorie per mole. जब आपके पास नेट एक्टिवेशन एनर्जी की वैल्यू कितनी हो, आपके पास 10.5 किलो कैलोरी पर मोल के बराबर हो, तो उस कंडीशन में उस जगह पे आपके पास टेम्परेचर क्या हुआ होगा, ये वाला पूछा गया है, ठीक है ना। तो बेटा जब भी आपके पास पैरेलल रिएक्शन दे रखी हो, ठीक है ना, एक चीज ध्यान रखें, तो पैरेलल रिएक्शन में नेट एक्टिवेशन एनर्जी का फॉर्मूला होता है वो आपके पास E A one K one plus आपके पास क्या होगा E A two K two divide by आपके पास क्या आएगा के वन प्लस के टू के बराबर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं ई ए वन की वैल्यू, ई ए रिजल्टेंट कितना दे रखा है 10.5 किलो कैलोरी में ले लेता हूं 10.5, क्योंकि सामने वाले को भी आप किलो कैलोरी पर मोल में लेंगे, इस वजह से हमने किलो कैलोरी पर मोल में लिया 10.5। अब देखो ई ए वन कितना दे रखा है, 12 दे रखा है, ठीक है ना, तो यहाँ पे 12 ले लिया, इंटू यहाँ पे कितना आएगा के वन, यहाँ पे क्या आएगा के वन प्लस साथ में आपके पास क्या दे रखा है ई ए टू, ई ए टू की वैल्यू कितनी दे रखी है 9 दे रखी है, 9 into K two divide by क्या आएगा के वन प्लस के टू के बराबर आ जाए, ठीक है। आगे देखिए इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो यहां से कितना आएगा 10.5 K one plus 10.5 K two is equal to किसके बराबर आएगा ट्वेल्व के वन प्लस साथ में नाइन के टू के बराबर आएगा, ठीक है। अब देखिए आप यहां पे क्या कर लीजिए कि twelve zero ten point five K one को उधर की तरफ लेके जाइए और इसको नाइन के टू को इधर की तरफ लेके आइए, तो यहां पे आपके पास क्या आएगा 1.5 K two is equal to one point five K one के बराबर आएगा। इससे आपके पास रिलेशन क्या मिल जाएगा के टू डिवाइड बाई क्या K two is equal to K one के बराबर आएगा, ठीक है ना। तो हमने जो ये कंडीशन दे रखी है, टेम्प आपके पास ये कंडीशन दे रखी है एक्टिवेशन एनर्जी की वैल्यू जब आपके पास ये हो, उस कंडीशन पे आपको क्या मिल रहा है के वन और के टू की वैल्यू इक्वल मिल रही, ठीक है ना। इस कंडीशन पे आपके पास क्या मिल रहा है के वन is equal to क्या मिल रहा है के टू मिल रहा है। पहला रिलेशन आपके पास क्लियर हो गया, ठीक है। अब के वन एंड के टू की हेल्प से आप क्या करोगे, टेम्परेचर निकालोगे जिसपे ये वाली कंडीशन आपके पास क्या हो रही है सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है ना। तो अब देखिए यहां पे आपके पास K1 is equal to K two आ गया, ठीक है ना। तो K1 का फॉर्मूला होता है K1 is equal to K1 का फॉर्मूला होता है A E की पावर A1 E की power minus E A one divide by R T is equal to किसके बराबर होगा, ए टू ई की power minus E A two divide by R T के बराबर, क्योंकि K one divide by K one is equal to क्या आ रहा है, के टू आ रहा है। अब देखो ए वन की वैल्यू आपके पास टू इंटू टेन रेज की पावर फोर्टीन दे रखी है और ए टू की वैल्यू कितनी दे रखी है, टू इंटू टेन रेज की पावर फोर्टीन इंटू ई की पावर माइनस टू दे रखी है। दोनों में देखो ध्यान से देखना आप, यहाँ पे टू इंटू टेन रेज की पावर फोर्टीन है, जबकि यहाँ पे कितना रहा टू इंटू टेन रेज की पावर फोर्टीन इंटू ई की पावर माइनस टू दे रखा है। तो यहाँ पे वैल्यू लिख लेता हूं टू इंटू टेन रेज की पावर फोर्टीन, ई की वैल्यू यहाँ पे ई और यहाँ पे ई ए की वैल्यू कितनी दे रखी है, ई ए की वैल्यू अपने पास ट्वेल्व दे रखी है, तो यहाँ पे किलो कैलोरी तो टेन की पावर थ्री कर लूंगा, अपॉन में क्या आएगा आर इंटू टी, ठीक है। ये किसके बराबर होगा, टू इंटू टेन रेज की power four into sorry fourteen into यहाँ पे क्या आएगा ई की पावर माइनस टू, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय आगे क्या आएगा ई की पावर, यहाँ पे आगे क्या दे रखा है ई ए, ई ए की वैल्यू कितनी दे रखी है आपके पास, देखिए यहाँ पे minus nine into ten raise की पावर थ्री डिवाइड बाय क्या आएगा आर टी के बराबर आ जाएगा, ठीक है। अब देखो ये दोनों आपस में क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दोनों में बेस क्या आ रहा है, ई आ रहा है, तो जब बेस सेम हो तो पावर आपके पास क्या हो जाएगी, बड़ा ऐड हो जाएगी, तो बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाएगी, तो यहाँ पे क्या आएगा ई की पावर माइनस, यहाँ पे आपके पास बन जाएगा माइनस ट्वेल्व इंटू टेन रेज की पावर थर्टीन अपॉन टेन की power three divide by R T, that will equal to E, यहाँ पे माइनस कॉमन आ जाएगा इन दोनों के अंदर, तो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा नाइन इंटू टेन रेज की power three divide by R T plus साथ में आपके पास क्या आएगा टू के बराबर आएगा, क्योंकि यहाँ पे ये वाला टू है, ठीक है ना। ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, माइनस माइनस आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो यहां से आपके पास क्या बन जाएगा ट्वेल्व इंटू टेन रेज की power three divide by R T that will equal to nine into ten raise की power three divide by R T plus दो के बराबर आएगा। अब देखो आर की वैल्यू यहाँ पे कैलोरी में दे रखी कितनी, दो के बराबर, तो यहाँ पे दो वैल्यू पुटअप कर लीजिए, तो यहाँ पे क्या आएगा ट्वेल्व इंटू टेन रेज की पावर थ्री डिवाइड बाय कितना होगा two into T that will equal to nine into ten raise की power three divide by two into T के बराबर प्लस आपके पास क्या आएगा टू के बराबर। तो यहां से आप क्या करोगे टी की वैल्यू निकाल दोगे इस इक्वेशन से, तो टी की वैल्यू जो आएगी इस कंडीशन पे आपके पास 750 कैलोरी के बराबर आ जाएगी। तो यहाँ पे आंसर जो आएगा वो सेकंड वाला आएगा 750 कैलोरी के बराबर आ जाएगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट चलिए अगला प्रॉब्लम क्या कह रहा है जरा ध्यान दीजिए। इसका सेकंड प्रॉब्लम क्या कह रहा है, which of the following statement are correct with respect to major product obtained in the parallel reaction, ठीक है ना। अब एक बात ध्यान रखें आप, क्या कि मेजर प्रोडक्ट कौन सा बनेगा। एक बात ध्यान रखें, जैसे कि अगर कोई भी पैरेलल रिएक्शन दे रही हो, जैसे एक्स है वो डिसोसिएट हो रहा है अगर वाई एंड जेड के अंदर, ठीक है ना, अगर बाय द वे इसका K1 है रेट कांस्टेंट, तो इसका K2 दे रखा है, ठीक है। अगर K1 की वैल्यू, अगर K1 की वैल्यू K2 से ज्यादा होती तो उस कंडीशन में आपके पास क्या होगा, Y will be major product, ठीक है ना। और अगर K2 की वैल्यू आपके पास K1 से क्या होती है, ज्यादा होती है, उस कंडीशन में आपके पास क्या होगा, Z will be major product. तो आपको मेजर प्रोडक्ट पता करना है तो मेजर प्रोडक्ट कैसे पता करोगे, K1 and K2 की वैल्यू से, जिसकी वैल्यू ज्यादा आएगी उसके रेस्पेक्ट में आपके पास क्या होगा, प्रोडक्ट मेजर बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए हम यहां पे बात कर रहे हैं कि Y will be major product at temperature, uh, 300 kelvin. तो पहले हम क्या करेंगे, 300 केल्विन पे K1 and K2 की वैल्यू निकाल देंगे। K1 and K2 की वैल्यू से आपको पता चल जाएगा जिसकी वैल्यू ज्यादा आएगी उसके रेस्पेक्ट में आपके पास मेजर प्रोडक्ट आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए 300 केल्विन पे हम चेक करते हैं, देखो 300 केल्विन पे K1, K1 अगर आपको पता करना है, K1, K1 जो होगा A E की पावर माइनस ए कितना है अपने पास टू इंटू टेन रेज की पावर फोर्टीन, ठीक है ना, इंटू ए ई की पावर, ई की पावर ई है, ई ए यहां पे क्या ले लिया minus twelve into ten raise की power three, E A by R T, R, R को मैं कितना ले लेता हूं दो, आर को आर ही लेने दूं, और टेम्परेचर कितना दे रखा है 300 केल्विन दे रखा है, ठीक है ना। इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आपके पास कितना आएगा, देखिए अप्रोक्सीमेटली आपके पास ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो यहाँ पे थ्री टाइम्स, यहाँ पे कितना आएगा आपके पास एक तरह से फोर टाइम्स आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से वैल्यू आपको कितनी मिल जाएगी एक तरह से, K one is equal to two into ten raise की पावर फोर्टीन ई की पावर यहाँ पे कितना मिल जाएगा, ये कितना होगा फोर्टी, यहाँ पे forty minus forty divide by R के बराबर आएगा। तो यहाँ पे ये तो रिलेशन आ गया आपके पास कितना आ गया minus forty divide by R के बराबर रिलेशन आ गया, ठीक है। आगे देखिए के टू की वैल्यू निकालते हैं, तो के टू बराबर कितना आएगा, देखो के टू बराबर जो आएगा वो आपके पास कितना आएगा, ए की वैल्यू टू इंटू टेन रेज की पावर फोर्टीन, ठीक है ना, इंटू ई की power minus two into E की पावर माइनस ई ए। अपने पास वैल्यू कितनी देर की यहाँ पे चेक कर लीजिए वैल्यू यहाँ पे नाइन, तो nine minus nine into ten raise की पावर कितना आएगा आपके पास three divide by R into temperature कितना लेना है तीन सौ केल्विन लेना है, ठीक है। अब देखो इसको सॉल्व कीजिए, यहाँ पे इसको सॉल्व करो ये कट जाएगा एक तरह से, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपके पास कितना आएगा थ्री बच जाएगा, यहाँ पे थ्री टाइम्स आ जाएगा, ठीक है। तो थ्री टाइम्स आ गया, तो यहाँ पे वैल्यू जो आएगी के टू is equal to कितना आएगा टू इंटू टेन रेज की पावर फोर्टीन, और ई इधर ऐड हो जाएगा, बेस सेम तो पावर ऐड हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना आएगा आप पास माइनस, यहाँ पे वैल्यू अगर चेक करोगे तो माइनस एक तरह से three divide by minus thirty divide by R plus साथ में आपके पास क्या आएगा टू के बराबर आ जाएगा, ये वाली वैल्यू आ जाएगी, ठीक है ना। अब इन दोनों में देखो ये सेम है, ये सेम, अब ये वाली, ये वाला दोनों डाटा आपके पास क्या दे रखा है सेम दे रखा है, इन दोनों में कंपेरिजन करते हैं, ये वाली चीज और ये वाली चीज ये डिटेक्ट करेगी किसकी वैल्यू, K1 की वैल्यू ज्यादा होगी या फिर K2 की वैल्यू ज्यादा होगी, ठीक है। इसमें मैं R की वैल्यू पुटअप करता हूं, अगर मैं R की वैल्यू पुटअप करता हूं तो यहाँ पे कितना आएगा, R is equal to two लेता हूं तो यहाँ पे आपके पास कितना आएगा, माइनस ट्वेंटी के बराबर आ जाएगा, ठीक है। सेम यहाँ पे अगर मैं R की वैल्यू टू पुटअप करता हूं तो यहाँ पे वैल्यू कितनी आएगी आपके पास, थर्टी डिवाइड बाय कितना होगा, टू माइनस फिफ्टीन, फिफ्टीन तो माइनस सेवनटीन के बराबर आएगी। तो ये वाली वैल्यू ई की पावर माइनस सेवनटीन आ रही है और ये वाली वैल्यू ई की पावर कितनी आ रही है, माइनस ट्वेंटी आ रही है। तो ज्यादा बड़ी वैल्यू जो होगी वो कौन सी होगी, ई की पावर माइनस सेवनटीन वैल्यू जो है वो बड़ी होगी, जबकि ये वाली वैल्यू क्या होगी, छोटी होगी। तो इसका मतलब K2 की वैल्यू जो है वो K1 के मुकाबले में क्या होगी, ज्यादा। अब K2 की वैल्यू K1 के मुकाबले में ज्यादा होगी तो इसका मतलब K2, K2 का मतलब Z will be major product at 300 Kelvin। Z जो है वो मेजर प्रोडक्ट की फॉर्म में बनेगा कब, जब आपके पास क्या हो, 300 केल्विन के बराबर टेम्परेचर दे रखा हो, ठीक है। तो अब देखो ऑप्शन वापस देख लेते हैं अपन। Yes, Y will be major product at temperature 300 kelvin. यहां पे क्या कह रहा है कि Y जो है वो मेजर प्रोडक्ट बनेगा कब, जब आपके पास क्या हो, 300 केल्विन टेम्परेचर दे रखा हो। तो ये तो स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया, क्योंकि अभी हमने कैलकुलेट किया। सेम अगर आप सेकंड में कैलकुलेट करोगे, अगर 800 केल्विन टेम्परेचर लेते हो तो 800 केल्विन टेम्परेचर में K1 की वैल्यू K2 से ज्यादा आएगी, ठीक है ना। तो उस कंडीशन में Y जो है वो मेजर प्रोडक्ट बनेगा, और अगर Y major product बनेगा जबकि इन्होंने क्या बता रहा है, Z बता रहा है, तो इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा, गलत। फिर बाद में बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट गलत हो गया, तो इसका मतलब क्या होगा, फोर्थ वाला ऑप्शन आ जाएगा, none of the statement are correct, मतलब इसमें आंसर क्या आएगा, फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि अगर उल्टा दे रखा होता ना, Z will be major product at temperature 300 kelvin, तो उस कंडीशन में ये वाला सही होता और यहाँ पे वाई आता तो आपके पास आंसर थर्ड आ जाता, लेकिन इसमें केसेस उल्टे बन रहे, इस वजह से आंसर कौन सा आएगा, फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है बेटा। नेक्स्ट चलिए, चलो ये ऑर्गेनिक CHEMISTRY का प्रॉब्लम है, जरा ध्यान दीजिए। प्रॉब्लम क्या कह रहा है, प्रॉब्लम ये कह रहा है कि आपको मिसिंग प्रोडक्ट बनाना है, ठीक है ना। तो मिसिंग प्रोडक्ट में यहाँ पे एक्वस NaOH एसिडिक मीडियम दे रखा है, तो पहले ध्यान देखिए प्रोडक्ट को देखिए, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, इस जगह पे आपके पास डबल बॉन्ड है और इस जगह पे आपके पास ऑक्सीजन ऑक्सीजन आ रहा है, ठीक है ना। अगर मैं एसिडिफिकेशन कराऊं और NaOH के साथ, एक्वस NaOH के साथ रिएक्शन कराऊं, तो कुल मिला के यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा इस जगह पे आपके पास ये वाला पार्ट पूरा हट जाएगा लिविंग ग्रुप के रूप में, यहाँ पे OH आएगा और यहाँ पे OH, एक कार्बन दो OH स्टेबल होते नहीं तो H2 हट जाएगा। तो इस कंडीशन में आपके पास प्रोडक्ट जो बनेगा वो डबल बॉन्ड O आएगा इस जगह पे, ठीक है। और उसके बाद में इसको क्या कराओगे, टोटोमराइज करोगे, तो टोटोमराइज कराओगे तो यहाँ पे आपके पास क्या बन जाएगा, फिनॉल। तो कहने का मतलब यहाँ पे ए जो आ रहा है वो आपके पास क्या आ रहा है बेटा, फिनॉल आ रहा है। तो ए जो हो गया आपके पास क्या हो गया, फिनॉल हो गया। फिर बाद में क्लोरोफॉर्म प्लस NaOH के साथ रिएक्शन कराओ, याद करो क्लोरोफॉर्म प्लस NaOH के साथ रिएक्शन कराओगे तो फिनॉल के साथ राइमर टाइमन रिएक्शन हो जाएगी। तो राइमर टाइमन रिएक्शन में आपके पास क्या बन जाएगा, यहाँ पे OH है और यहाँ पे आपके पास क्या होगा, मेजर ऑर्थो पोजीशन पे आपके पास क्या आ जाएगा, CHO आ जाएगा, ठीक है ना। फिर बाद में अगर PHNH2 के साथ रिएक्शन कराओ, तो अगर PHNH2 के साथ रिएक्शन कराओ तो एल्डिहाइड एंड कीटोन पर आपके पास क्या होगी, एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन हो जाएगी, ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा और ये वाला ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म शो करेगा और ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा, इस वजह से प्रोडक्ट दो बन जाएंगे, ठीक है।
आगे क्या कह रहा है, स्टेटमेंट ए के बारे में बताना है। ए मतलब अपने पास क्या हो गया, फिनॉल हो गया। तो फिनॉल के बारे में आपको बताना है। फिनॉल के बारे में क्या कह रहा है, compound A is used to formation of phenolphthalein. सही बात है, फिनोप्थिलीन कैसे बनता है, जब फिनॉल की रिएक्शन किसके साथ, थैलिक एनहाइड्राइड के साथ कराते हो तब आपके पास फिनोप्थिलीन का फॉर्मेशन होता है। इसका मतलब फर्स्ट वाला स्टेटमेंट क्या हो गया, सही होगा। सेकंड देखो, compound A used in the formation of aspirin. सही बात है, फिनॉल का यूज जो है वो एस्प्रिन के निर्माण में होता है। जब फिनॉल की रिएक्शन पहले CO2 के साथ कराओगे NaOH की प्रेजेंस में, तब आपके पास क्या होगा, सैलिसाइलिक एसिड बन जाएगा। और उसके बाद में आप रिएक्शन किसके साथ कराओगे, मिथेनॉल के साथ कराओगे, तो उस कंडीशन में आपके पास क्या बन जाएगा, एस्पिरिन का फॉर्मेशन हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, कंपाउंड ए, सॉरी इसमें एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ, इसमें एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ ये जब आपके पास ये वाला आ जाए, ये वाला, ये सैलिसाइलिक एसिड आई, और अगर इसको मैं एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कराता हूं, ठीक है ना, तो एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कराओ तो उस कंडीशन में ये वाला न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करता है, तो यहाँ पे O C double bond O C S three और यहाँ पे क्या आएगा, COH का फॉर्मेशन होगा। ये वाला आपके पास कंपाउंड क्या होगा, एस्पिरिन होगा। ठीक है ना, तो यहाँ पे एसिडिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करोगे या फिर एसिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन कराते हो, उस कंडीशन में आपके पास क्या बनता है, एस्पिरिन का फॉर्मेशन हो जाता है। ठीक है, तो सेकंड वाला स्टेटमेंट क्या होगा, सही होगा। ठीक है ना, फिर क्या है, compound A give colour with FeCl3। देखो FeCl3 test देता है फिनॉल, स्टेबल इनॉल्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, FeCl3 test देते हैं, जनरली वॉयलेट कलर के कंपाउंड बनाते हैं। थर्ड वाला स्टेटमेंट भी क्या होगा, सही होगा। तो इसका आंसर जो होगा बेटा कौन सा आएगा, तीनों स्टेटमेंट सही होंगे तो फोर्थ वाला आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट चलिए, कंपाउंड बी के बारे में पूछा है, तो बी मैंने आपको बता ही दिया था वहां पे, ठीक है ना। बी के बारे में क्या बताया था, कौन सा होगा, सैलिसाइलिक एसिड, सॉरी सैलिसाइलिडाइड था, तो आपके पास ये वाला कंपाउंड जो होगा वो क्या होगा, बी वाला हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट चलिए, आ सेक्शन बी वाला पार्ट। ठीक है ना, सेक्शन बी क्या कह रहा है जरा ध्यान दीजिए। ठीक है, चलो इसमें आपको ये बताना है कि which of the following statement regarding the oxide of alkali and alkaline earth metal, alkali and alkaline earth metal के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट आपके पास क्या है करेक्ट, ये बताना है। ठीक है ना, तो पहला क्या है, reactivity of K2 toward water is more than Na2। ठीक है ना, तो देखो एक बात ध्यान रखिए, K2 की अगर रिएक्शन में वाटर के साथ कराता हूं तो इस कंडीशन में KOH बन जाएगा। सेम अगर Na2O की अगर वाटर के साथ रिएक्शन कराता हूं तो यहाँ पे क्या बन जाता है, NaOH बन जाता है। ठीक है ना, इसमें दो तरीके से देख सकते हैं, प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी से हम चेक कर सकते हैं। ठीक है ना, तो देखो यहाँ पे दो प्रोडक्ट बन रहे हैं। ठीक है ना, तो यहाँ पे NaOH और KOH में ज्यादा स्टेबल प्रोडक्ट जो होता है वो क्या होता है, KOH होता है, क्योंकि OH माइनस क्या होता है, पॉलीएटॉमिक है, और पॉलीएटॉमिक के केस में क्या होता है, लार्जर कैटायन के साथ क्या होगा, OH माइनस ज्यादा स्टेबल होगा, तो इस वजह से रिएक्शन इस डायरेक्शन में फॉरवर्ड डायरेक्शन में ज्यादा प्रोसीड करेगी। तो K2O की रिएक्टिविटी Na2O के मुकाबले में क्या होगी, ज्यादा। तो reactivity of K2O toward water is more than that of Na2O।
ये वाला स्टेटमेंट क्या होगा, सही होगा। सेकंड क्या कह रहा है, the oxide of alkaline earth metal are more basic than those of alkali metal. गलत बात, आपको ध्यान होना चाहिए कि लेफ्ट टू राइट जाते हो तब आपके पास क्या होता है, बेसिक कैरेक्टर ऑक्साइड्स का डिक्रीज हो जाता है। इस वजह से फर्स्ट ए के बेसिक, फर्स्ट ए का जो बेसिक कैरेक्टर है वो सेकंड ए के मुकाबले में ज्यादा होता है, लेकिन ये गलत उल्टा कह रहा है, तो इसका मतलब सेकंड वाला स्टेटमेंट क्या होगा, गलत होगा। सेम थर्ड वाला क्या कह रहा है, MgO is used as refractory material for lining of electric furnace. जो इलेक्ट्रिक फर्नेस होते हैं, जो इंटरनल लाइनिंग जो बनाई जाती है वो किससे बनाई जाती है, एमजीओ से, क्योंकि इनका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, ज्यादा होता है। मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होने की वजह से इंटरनल लाइनिंग के रूप में यूज कर सकते हैं एज ए रिफ्रैक्टरी मेटल के रूप में, ठीक है ना। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट क्या होगा, सही होगा। फोर्थ वाला देखिए, फोर्थ वाला क्या कह रहा है, the milk of lime and lime water are different phases of same compound. बात एकदम सही है। पहले देखो यहाँ पे वर्ड पे गौर करना, मिल्क ऑफ लाइम पूछा है, ठीक है ना, मिल्क ऑफ लाइम, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि मिल्क ऑफ लाइम, जब भी मिल्क स्टेटमेंट आए तो इसका मतलब वो क्या होगा, सस्पेंशन होगा। क्या होगा, सस्पेंशन। तो ये वाला क्या होगा, सस्पेंशन, सस्पेंशन ऑफ किसका होगा, सीओएच का होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का क्या होगा, सस्पेंशन होगा। जबकि अगर लाइम वाटर की अगर बात करें, लाइम वाटर, ठीक है ना, जहां पे वाटर आ गया तो इसका मतलब क्या होगा, सॉल्यूशन होगा। जबकि ये वाला क्या होगा, true solution, true solution of किसका होगा, calcium hydroxide. Material same use करते, लेकिन एक तो क्या होता है सस्पेंशन होता है, दूसरा आपके पास क्या होता है, ट्रू सॉल्यूशन होता है। तो सेम कंपाउंड के डिफरेंट फेजेस होते हैं, तो सेकंड वाली बात क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी, ठीक है बेटा। तो इसका आंसर जो आएगा फर्स्ट, थर्ड एंड फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखिए सेकंड प्रॉब्लम। देखो सेकंड प्रॉब्लम में क्या पूछा गया है, सेकंड प्रॉब्लम में ये पूछा गया है कि आपको सही ग्राफ बताना है, किसके रिगार्डिंग, चार्ल्स लॉ के रिगार्डिंग, चार्ल्स लॉ के रिगार्डिंग, ठीक है ना। अब देखो चार्ल्स लॉ को याद करने का तरीका मैं आपको बता दूं, सीपी, ठीक है ना, मतलब चार्ल्स लॉ अकर होता है कांस्टेंट प्रेशर की कंडीशन पे, ठीक है ना। चार्ल्स लॉ अकर होता है कांस्टेंट प्रेशर की कंडीशन पे। आपको मालूम होना चाहिए कि पीवी बराबर क्या होता है, एनआरटी होता है, इनर्ट गैस इक्वेशन, ठीक है ना। अब कांस्टेंट प्रेशर, प्रेशर को मैं क्या ले रहा हूं, कांस्टेंट ले रहा हूं, तो प्रेशर को अगर कांस्टेंट लेता हूं तो V is equal to क्या आएगा, N, V directly proportional to क्या आएगा, एनआरटी, या फिर ऐसे करें तो V directly proportional to क्या आएगा, T के प्रोपोर्शनल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया टेम्परेचर एंड वॉल्यूम के बीच में रिलेशन बताना, लॉग टेम्परेचर। तो अगर मैं यहाँ पे V या फिर T proportional to अगर V लेता हूं तो T is equal to क्या आएगा, K into V आएगा, और दोनों तरफ अगर लॉग लोगे तो लॉग T बराबर क्या आएगा, log V plus log K के बराबर आएगा। तो ये वाली इक्वेशन जो है बेसिकली स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन बन जाएगी, और स्ट्रेट लाइन की इसमें y intercept जो होगा वो क्या होगा, लॉग k के बराबर आएगा। तो लॉग k के बराबर आएगा तो इसका मतलब आपका फर्स्ट स्टेटमेंट क्या होगा, सरासर सही हो जाएगा, ठीक है। सेकंड वाली बात करते हैं log V by T plus log T के बारे में। देखो हमने बता ही दिया कि PV is equal to nRT, ठीक है ना, PV is equal to nRT, और यहाँ पे आपके पास प्रेशर कांस्टेंट ले रहे हो तो V directly proportional to क्या आएगा, T, तो V is equal to क्या लिख सकते हो, KT। अब T को इधर लेके जाओ तो V by T is equal to क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा, ठीक है ना। अगर V by T constant आएगा तो इसका मतलब क्या होगा, इसका लॉग भी कांस्टेंट आएगा, तो इसका मतलब लॉग V by T जो आएगा वो लॉग K, वो भी एक क्या होगा, कांस्टेंट होगा। मतलब अगर मैं टेम्परेचर में चेंज करूं तो लॉग V by T की वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा, क्योंकि इसका जो वैल्यू आ रहा है वो क्या आ रहा है, कांस्टेंट वैल्यू आ रहा है। इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट का ग्राफ भी क्या होगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है। आगे चलिए थर्ड वाला ग्राफ देखिए। थर्ड वाला ग्राफ क्या कह रहा है, टी वर्सेस किसके बीच में, वन बाई टी के बीच में, ठीक है ना। अब यहां से P is proportional to क्या आया, टी आया, ठीक है, sorry V is proportional to आपके पास क्या आएगा, टी आया। यहाँ पे वन बाई टी और टी के बीच में, तो टी प्रोपोर्शनल टू मैं क्या लिख सकता हूँ, वी के बराबर, तो टी को मैं ऐसे लिखता हूँ वन बाई वी के बीच में, one divide by one by V के बराबर लिखा जा सकता है। ध्यान दीजिए यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, log T one by V के बराबर। अब पहले मैं लॉग के बारे में, लॉग के रेस्पेक्ट बताना है, तो अगर मैं लॉग लेता हूं तो लॉग टी, यहाँ पे मैं एक कांस्टेंट लेता हूँ के के बराबर, ठीक है ना, लॉग के, यहाँ पे कांस्टेंट ले लिया के, तो लॉग टी बराबर क्या आएगा, लॉग के माइनस क्या आएगा, लॉग वन बाई वी के बराबर है, ठीक है ना। तो आपको लॉग के बीच में ग्राफ पूछा है ना, इसके बीच में, तो ये तो आपके पास क्या है, एक तरह से स्ट्रेट लाइन आएगा, जबकि ये वाला क्या बना रहा है, एक तरह से हाइपरबोला बना रहा है, जो कि स्टेटमेंट क्या होगा, गलत वाला हो जाएगा। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट गलत होगा। फोर्थ वाला देखिए टीवी एंड टी के बीच में, देखिए टीवी एंड टी के बीच में ग्राफ बनाना है, तो कैसे बनाओगे, देखो v is proportional to क्या आया, टी आया, v is equal to मैं क्या लिख सकता हूँ, के टी लिख सकता हूँ। हमको चाहिए टीवी, तो दोनों तरफ से क्या कर लिया, टी टी से मल्टीप्लाई किया, तो टीवी जो आएगा वो किसके बराबर है, के टी के स्क्वायर के बराबर आएगा। तो ये वाला जो ग्राफ है एक तरह से ऐसा नहीं है y is equal to x square, और y is equal to x square का जो ग्राफ होता है वो क्या होता है, एक तरह से पैराबोला होता है, और नेगेटिव वाला पार्ट हटा दीजिए तो केवल ये वाला पार्ट बन जाता है, तो ये वाला पार्ट बचेगा, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका आंसर फोर्थ के बराबर बेटा आंसर आ जाएगा। तो इसका मतलब ये वाला थर्ड वाला तो रॉन्ग हो गया था, ठीक है, सेकंड सही और आपके पास फर्स्ट भी सही, तो first second and fourth answer आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलिए, चलो यहाँ पे पूछा गया क्या है, देखो आपको एसिडिक कैरेक्टर का ऑर्डर बताना, एकदम सिंपल प्रॉब्लम, ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो देखो सबसे पहले जी ध्यान रखिए कार्बोक्सिलिक एसिड दे रखी ये वाले, ठीक है ना, ये वाले कार्बोक्सिलिक एसिड सभी कॉमन चीज, इसमें माइनस आई वाला ग्रुप दे रखा है, इसमें भी माइनस आई वाला ग्रुप और इसमें दो माइनस आई वाला ग्रुप, ठीक है ना। इसमें कोई माइनस आई वाला ग्रुप नहीं, माइनस आई ग्रुप जो है वो एसिडिक कैरेक्टर को बढ़ा देते हैं, जबकि प्लस आई वाले ग्रुप जो है वो एसिडिक कैरेक्टर क्या करते हैं, डिक्रीज कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे माइनस है तो इन, इस दोनों में इसका एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा होगा। अब यहाँ पे बी आर यहाँ पे सी एल है, तो यहाँ पे ये नजदीक आ रहा है, भले ही माइनस आई सी एल का ज्यादा हो, लेकिन यहाँ पे बी आर क्या आ रहा है, नजदीक आ रहा है, तो नजदीक आ रहा है जिसका माइनस आई ज्यादा होगा, और माइनस आई ज्यादा होगा इसका मतलब इसका एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा होगा, तो ये वाला स्टेटमेंट सही। इन दोनों में अब दो क्लोरीन आ रहे हैं, तो दो क्लोरीन का माइनस आई का इफेक्ट जाहिर सी बात है एक ब्रोमीन के मुकाबले में ज्यादा होगा। वैसे एक क्लोरीन का भी माइनस आई जो है एक ब्रोमीन से ज्यादा होता है, दो का तो वैसे ही होना है, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका एसिडिक कैरेक्टर सही है। तो फर्स्ट वाला ऑर्डर एकदम क्या होगा, सही होगा। सेकंड देखिए, अब देखो यहाँ पे देखिए H plus हटाई, अब इसका एसिडिक कैरेक्टर चेक करो तो H plus हटा के नेगेटिव चार्ज की स्टेबिलिटी देखनी होती है, और यहाँ से H plus हटा नेगेटिव चार्ज कोई रेजोनेंस में नहीं जा रहा है। अब दूसरे वाले इसकी बात करें H plus हटाया तो नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में आ रहा है, जबकि इसमें नहीं आ रहा तो ये वाला ज्यादा एसिडिक होगा। थर्ड में यहाँ पे H plus हटाया तो ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ रहा है, जबकि यहाँ पे कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आ रहा है। ध्यान दिए ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल होता है कंपेयर टू कार्बन पे नेगेटिव चार्ज के मुकाबले में, इस वजह से इसका एसिडिक कैरेक्टर इसके मुकाबले में ज्यादा हो। अब यहाँ पे ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ रहा है, लेकिन साथ ही साथ ये रेजोनेंस में भी तो आ रहा है, तो इसका मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड का एसिडिक कैरेक्टर अल्कोहल के मुकाबले में क्या होता है, ज्यादा। तो सेकंड स्टेटमेंट आपके पास क्या होगा, सही हो जाएगा, ठीक है।
थर्ड वाली अगर बात करें एसिडिक कैरेक्टर की, तो एसिडिक कैरेक्टर में देखिए अब इन दोनों में अगर बात करें तो इन दोनों में तो इसका सही है, ये वाला ऑर्डर तो सही है, लेकिन इन दोनों में बात करें इसका H plus हटाओगे तो ये नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में आएगा, जबकि ये वाला नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में नहीं आएगा। तो इसका मतलब क्या होगा, इसका एसिडिक कैरेक्टर इसके मुकाबले में कम होगा, तो इसका मतलब थर्ड वाला स्टेटमेंट आपके पास क्या होगा, फॉल्स वाला हो जाएगा, ठीक है। फोर्थ वाला देखिए, ध्यान दे बेटा, यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड के एसिडिक कैरेक्टर फिनॉल के मुकाबले में ज्यादा होता ही, ठीक है ना। एक चीज ध्यान रखिए, जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड दे रखा हो, ठीक है ना, कार्बोक्सिलिक एसिड का फिनॉल से ज्यादा होता है, ठीक है ना, फिनॉल का आपके पास मिथेनॉल से ज्यादा होता है, मिथेनॉल का वाटर से ज्यादा होता है, तो उसके बाद में दूसरे अल्कोहल आते हैं, ठीक है ना। इन जनरल एसिडिक कैरेक्टर का ऑर्डर ये चलता है। तो यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड का एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा होगा फिनॉल के मुकाबले, और फिर बाद में ये तो नॉर्मल अल्कोहल, क्योंकि फिनॉल पीएच दूर है, तो इसका मतलब ये तो OH H plus हटाओगे तो ये नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में नहीं आ पाएगा, तो इसका मतलब इसका एसिडिक कैरेक्टर कम होगा, और बाकी इसमें एसिडिक हाइड्रोजन यहां से अगर हटा देते हो तो नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में आएगा ही नहीं, तो इस वजह से आपके पास क्या होगा, इसका एसिडिक कैरेक्टर का ऑर्डर ये वाला ही एग्जैक्टली क्या होगा, सही वाला हो जाएगा, ठीक है बेटा। चलो नेक्स्ट चलिए, अगला प्रॉब्लम देखो, यहां पे क्या कह रहा है बी आर टू, ठीक है ना, यहां पे ये कह रहा है कि बी आर टू के साथ रिएक्शन कराई, और यहां पे जो प्रोडक्ट बन रहा है इसमें B R B R same side में आ रहा है, ठीक है ना, बी आर बी आर दोनों में क्या आ रहा है, सेम साइड में आ रहा है, ठीक है। तो B R B R same side में आएगा तो इसका मतलब क्या होगा, तो इसमें एडिशन, देखो एक चीज ध्यान रखिए, अगर ट्रांस पर एंटी एडिशन होता है तो मीजो टाइप का कंपाउंड बनता है। बी आर टू का एडिशन जो होता है वो एंटी एडिशन फॉलो करता है, मीजो नहीं। एग्जैक्टली मीजो कब बनेगा, अगर ये दोनों ग्रुप अगर सेम होते तब मीजो बनता, अदरवाइज ये मीजो नहीं बनेगा। तो आप ऐसा कह सकते हो मीजो टाइप मतलब सेम साइड में आपके पास बनेगा, तो इसका मतलब ये वाला जो होना चाहिए वो आपके पास क्या होना चाहिए, ट्रांस होना चाहिए, और ट्रांस होना चाहिए, बाकी बच्चा कुछ का ये वाला दोनों ग्रुप है, तो आपके पास दोनों ग्रुप को अगर जोड़ूंगा तो C S three C S two C double bond C और यहाँ पे सी एस थ्री, ये वाले ग्रुप आपको मौजूद होना चाहिए। अगर इसका एंटी एडिशन कराओ तब आपके पास ये वाला कंपाउंड बन जाएगा। और ऐसा जो मैच कर रहा है ट्रांस वाला वो केवल और केवल किसमें कर रहा है, आपके पास फोर्थ में कर रहा है। अब आप सोचो कि फर्स्ट भी तो हो सकता है, नहीं, फर्स्ट ध्यान रखें बी आर टू के अंदर कोई किसी टाइप का रीअरेंजमेंट नहीं होता, ठीक है ना। अगर बी आर टू का एडिशन, अगर एच बी आर लेते तब उस कंडीशन में रीअरेंजमेंट हो जाता, लेकिन बी आर टू में बी आर पॉजिटिव इलेक्ट्रोफाइल है, और जब भी एच पॉजिटिव इलेक्ट्रोफाइल होता है तभी रीअरेंजमेंट होता है, अदरवाइज जनरली रीअरेंजमेंट नहीं होता है, ठीक है। तो आपके पास क्या आएगा, इसका आंसर फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलिए फिफ्थ वाला, ध्यान दे, देखो बेटा फिफ्थ वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, ध्यान सुनना। यहां पे वन मोल दे रखा है बेंजीन का, ठीक है ना, जिसका पार्शियल प्रेशर कितना, सॉरी वेपर प्रेशर दे रखा है 42 mm and 2 mole of toluene दे रखा है जिसका vapour pressure 36 mm will have.
आपको ऑप्शन ढूँढने टोटल वेपर प्रेशर कितना होगा, मोल फ्रैक्शन कितना होगा, थर्ड पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा फिर नेगेटिव डेविएशन शो करेगा, ये आपको बताना। तो मैं आपको बता दूँ कि टोटल प्रेशर आइडियल गैस की, देखो बेंजीन एंड टोलिन है, तो benzene and toluene non polar non polar non polar non polar का मिक्सचर जो होता है वो बेसिकली आपके पास क्या होता है, आइडियल गैस को फॉलो, सॉरी आइडियल सॉल्यूशन होता है। और आइडियल सॉल्यूशन होगा तो ना तो नेगेटिव डेविएशन शो करेगा, नहीं आपके पास क्या करेगा, पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा। तो इसका मतलब क्या होगा, थर्ड एंड फोर्थ वाला ऑप्शन वैसे ही एलिमिनेट हो गया, ठीक ठीक है, क्योंकि नॉन पोलर और नॉन पोलर है। वापस मैं बता, नॉन पोलर नॉन पोलर में जनरली इंटरेक्शन ना के बराबर होता है, इस वजह से बेसिकली आपके पास क्या होगा, ना तो पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा ना ही नेगेटिव। तो हम ऐसा कह सकते हैं आइडियल सॉल्यूशन। और आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन पे टोटल प्रेशर होता है P naught A P naught A X A plus साथ में आपके पास क्या होगा पी नॉट बी, आपके पास क्या है एक्स बी, ठीक है ना। अब देखो पी नॉट ए, बेंजीन को पी नॉट ए मान लेते हो तो कितना होगा 42 into X A, X A total mole, इसका अपने पास बेंजीन का कितना मोल है 1 है, और टोटल मोल कितना है 2 प्लस 1 कितना होगा 3, प्लस सात पी नॉट बी कितना अपने पास 36 प्लस सात में इंटू मल्टीप्लाई भी कितना आएगा अपने पास 2 बाई थ्री के बराबर आएगा, ठीक है ना। तो 42 डिवाइड बाई 3 कितना होगा आपके पास 14 के बराबर आएगा, प्लस साथ में यहाँ पे 36, तो ये कितना होगा आपके पास 12 हो गया, 12 इंटू टू ट्वेंटी फोर, तो इसका मतलब आपके पास 38 एम एम आएगा। तो टोटल वेपर प्रेशर जो बनेगा वो कितना आएगा 38 एम एम। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट क्या होगा, सही होगा, ठीक है ना। सेकंड क्या करें, mole fraction of benzene, benzene मतलब फर्स्ट की बात कर रहा है, लिक्विड के अंदर four by four seven by nineteen के बराबर, मतलब आपको पूछा गया वाई ए की वैल्यू, तो वाई ए बराबर क्या आएगा, एक तरह से P naught A X A upon में क्या आएगा P naught A X A plus साथ में क्या आएगा P naught B X B के बराबर आएगा। तो P naught A X A की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाली दी थी, ये वाली वैल्यू कितनी आ रही है 14 के बराबर, और यहाँ पे टोटल सम जो आ रहा है वो 38 के बराबर, डिवाइड करो तो यहाँ से कितना आएगा 7 डिवाइड बाई कितना होगा 19 के बराबर आएगा। तो अपना पास आंसर जो है वो सेकंड वाला क्या होगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो अपने पास थर्ड एंड फोर्थ को तो वैसे ही पहले ही एलिमिनेट कर लिया था, तो इसका आंसर फर्स्ट एंड सेकंड आ जाएगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट चलिए सिक्स वाला प्रॉब्लम देखिए, सिक्स वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है कि यहां पे ये कह रहा है कि which of the following reduction reaction are actually employed in commercial extraction of metal. आपको ये बताना है कि commercial extraction of metal, metal का कॉमर्शियल एक्सट्रैक्शन करते हैं तो कौन सी रिएक्शन यूज की जाती है। तो पहली वाली रिएक्शन होती तो है लेकिन कॉमर्शियल यूज नहीं करते। आयरन के एक्सट्रैक्शन के अंदर हम जनरली कार्बन रिडक्शन मेथड का यूज करते हैं, एल्यूमिनियम यूज नहीं करते। ये वाली रिएक्शन जो है वो बेसिकली रेलवे जॉइंट्स जो होते हैं उनको, मतलब रेलवे रूट जो होते हैं उसको ज्वाइंट करने में काम आती है, या फिर एक तरह से थर्माइट वेल्डिंग में काम आती है, लेकिन आयरन के एक्सट्रैक्शन के लिए काम नहीं आती। आयरन के एक्सट्रैक्शन के लिए हम जनरली क्या करते हैं, कार्बन रिडक्शन मेथड का यूज करते हैं। तो ये वाली रिएक्शन होती है लेकिन आयरन के एक्सट्रैक्शन के लिए नहीं होती, थर्माइट वेल्डिंग में यूज होती है। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत हो। हमको पूछा गया क्या है कि कॉमर्शियल एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल बताना है, ठीक है ना। सेकंड क्या दे रखा है, C R two O three plus A L. A L reduction में हम जनरली किसका यूज करते हैं, अगर क्रोमियम के ऑक्साइड को रिड्यूस करना है या फिर मैंगनीज के ऑक्साइड को रिड्यूस करना है तो इन जनरली हम क्या करते हैं, एल्यूमिनियम का रिडक्शन का यूज करते हैं। तो आपका सेकंड स्टेटमेंट सही हो जाएगा। थर्ड वाला देखो, ये तो बताने की जरूरत नहीं है, Zn का यूज करते हैं कि ये वाला जो है, जब हम बात करते हैं लीचिंग की, तो लीचिंग के अंदर क्या होता है, more electronegative, more electropositive element lower electronegative, lower electropositive element को क्या करता है, डिस्प्लेस करता है। और ये वाला मेथड जनरली AU and किसके लिए यूज होता है, Ag के लिए यूज होता है। तो ये वाला स्टेटमेंट क्या होगा, सही हो जाएगा। फोर्थ वाला देखिए, Cu2S में हम जनरली सेल्फ रिडक्शन का यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे इन्होंने क्या दे रखा है, Pb दे रखा है, तो इसका कोई महत्व नहीं है। तो कॉमर्शियली जो है वो सेकंड एंड थर्ड स्टेटमेंट सही हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्या कह रहा है, इंटीजर टाइप की प्रॉब्लम दे रखी है, ध्यान दे मेरा, इंटीजर टाइप की प्रॉब्लम को देखिए। अब देखो यहां पे आपको क्या बताना है, नॉन पोलर बताना है, नॉन प्लेनर नहीं भाई। एक तो होता है नॉन प्लेनर, एक होता है नॉन पोलर। नॉन पोलर का मतलब क्या होगा, डाइपोल मोमेंट जीरो के बराबर होना चाहिए। देखिए अगर मैं CO2 की बात करूं तो CO2 में लीनियर स्ट्रक्चर होगा, ठीक है ना। CO2 का जो स्ट्रक्चर होगा वो बेसिकली क्या होगा, लीनियर स्ट्रक्चर होगा, और लीनियर होगा तो इसका मतलब यहाँ पे एक दूसरे को आपस में क्या कर लेगा, कैंसिल आउट। तो डाइपोल मोमेंट इसका क्या होगा, जीरो होगा। तो इसका मतलब ये वाला क्या होगा, नॉन पोलर होगा। C3O2 carbon suboxide, अगर मैं कार्बन सब ऑक्साइड की बात करूं तो इसका भी स्ट्रक्चर ये वाला होगा, ठीक है ना। ये दोनों एग्जैक्टली एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे, और कैंसिल आउट कर लेंगे तो इसका मतलब क्या होगा, इसका डाइपोल मोमेंट जीरो होगा। डाइपोल मोमेंट जीरो होने का मतलब क्या हुआ कि ये वाला जो है वो नॉन पोलर कंपाउंड के अंदर कंसिडर किया जाएगा। अब बात करते हैं OH OH की, जरा ध्यान दीजिए। अब मैं OH की अगर बात करूं तो OH के पास क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है दो, ठीक है ना। और इस OH के पास भी क्या है, दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना। sp3 hybridization state है तो इसका रिजल्टेंट इधर आएगा और इसका रिजल्टेंट इधर की तरफ आएगा। तो ये एग्जैक्टली एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं कर पाएंगे, और जब एग्जैक्टली एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं कर पाएंगे तो इसका मतलब क्या होगा, इसका डाइपोल मोमेंट जीरो के बराबर नहीं होगा भाई। और डाइपोल मोमेंट जीरो के बराबर नहीं होगा तो इसका मतलब क्या होगा, ये वाला पोलर होगा। तो अगेन ये वाला पोलर है भाई, सेम फोर्थ वाला भी ये भी पोलर, क्योंकि SH और OH का मतलब सेम है, सेम ग्रुप के एलिमेंट और दोनों के ऊपर यहाँ पे भी दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन आएगी। अच्छा OH और NO2 एक दूसरे के क्या है, जस्ट मतलब यानी कि ऑपोजिट में तो है, लेकिन दोनों ही ग्रुप डिफरेंट हो गए, दोनों ग्रुप डिफरेंट, तो वो किसी भी कंडीशन में डाइपोल मोमेंट जीरो नहीं हो सकता। तो ये भी आपके पास क्या है, चलो ये भी नॉन पोलर नहीं, ये भी नहीं है, और ये भी आपके पास नॉन पोलर नहीं है, हमको नॉन पोलर की बात पूछ रहा है, ठीक है ना। ये तीनों पोलर हो गए, नॉन पोलर ये दोनों हो जाएंगे। आगे देखिए यहाँ पे ClCl, अब देखो जब भी आपके पास 120 डिग्री एंगल के साथ तीन इक्वल फोर्सेस या फिर इक्वल डाइपोल मोमेंट अप्लाई हो रहा हो, ठीक है ना, इक्वल डाइपोल मोमेंट, तब रिजल्टेंट क्या आता है, जीरो आता है। तो इसका डाइपोल मोमेंट की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो के बराबर। तो ये वाला अपने पास क्या होगा, नॉन पोलर। XCF5 negative की अगर बात करूं, जरा ध्यान दे, XCF5 negative का स्ट्रक्चर जो होगा ना वो कुछ इस तरीके से होगा। देखो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, ये वाला स्ट्रक्चर आएगा, ठीक है ना। मतलब यानी कि स्क्वायर आप ऐसा कह सकते हो एक लोन पेयर ऊपर की तरफ, एक लोन पेयर नीचे की तरफ, तो ये आप ऐसा कह सकते हो कि इसका मतलब पेंटागोनल, एक तरह से पेंटागोनल प्लेनर स्ट्रक्चर होगा, और पेंटागोनल प्लेनर में सभी एक दूसरे को आपस में क्या कर लेंगे, कैंसिल आउट कर लेंगे, इसलिए ये वाला क्या होगा, नॉन पोलर होगा, ठीक है ना। तो ये नॉन पोलर भाई। अच्छा मैं एक्ससीएफ फाइव पॉजिटिव की बात करूं तो एक्ससीएफ फाइव पॉजिटिव में देखो आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बताइए, आठ, और इसमें प्लस में तो एक इलेक्ट्रॉन चला गया, बचे कितने, सात, तो यहाँ पे एक आ गया, यहाँ पे दो आ गए, यहाँ पे तीन आ गए, यहाँ पे चार आ गया, यहाँ पे पांच आ गया, एक लोन पेयर बच जाएगा। ये तो है ही नहीं क्योंकि प्लस के साथ चला गया, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे हाइब्रिडेशन कितनी आ रही है, one two three four five six, six का मतलब हाइब्रिडेशन, अगर एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन आए तो इसका स्ट्रक्चर जो होगा ना वो कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर होगा, ठीक है ना, ये वाला स्ट्रक्चर होगा। तो ये एग्जैक्टली एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं कर पाएगा, तो इसका मतलब ये वाला क्या होगा, पोलर होगा, नॉन पोलर नहीं होगा। और सी एल एफ थ्री का भी स्ट्रक्चर की अगर बात करें ना तो सी एल एफ थ्री का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है ना, इस तरीके से स्ट्रक्चर आएगा, ठीक है ना। आप बना के देख लोगे तो ये वाला स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो इसका भी डायपोल मोमेंट जीरो के बराबर नहीं होगा, तो इसका मतलब ये भी पोलर होगा, ठीक है ना। आपको पूछा गया क्या है, नॉन पोलर, तो नॉन पोलर में कौन सा होगा, एक तो ये वाला हो गया, second and third and fourth, तो इसका आंसर कितना आएगा बड़ा, चार के बराबर आएगा, कितना आएगा, चार के बराबर, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलिए, सेकंड प्रॉब्लम। अब सेकंड प्रॉब्लम को थोड़ा सा ध्यान से देखना है, ठीक है ना, ये आपने ऐसे प्रॉब्लम बहुत बार कर लिए होंगे। तो number of optically active isomer, ठीक है ना, M A two B two C D दे रखा है, ठीक है ना। इसमें कोऑर्डिनेट्स नंबर छह दे रखा है और छह में आपको बताना है कि इसके पॉसिबल आइसोमर्स कौन से होंगे, वो भी ऑप्टिकली एक्टिव, ठीक है। तो देखते पहले मैं पेयर बना देता हूं, आपने शॉर्ट ट्रिक पहले ही पढ़ लिखी है। तो ए ए आ रहा है और यहाँ पे बी बी आ रहा है और यहाँ पे क्या आ रहा है, सी डी आ रहा है, ठीक है ना। एक पेयर ये वाला हो गया, ठीक है ना। दूसरा पेयर की बात करूं, इन दोनों का अगर मैं एक्सचेंज करूं तो यहां से क्या आएगा ए बी, और यहां से क्या आएगा ए बी, और यहां से क्या आएगा सी डी आएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, इन दोनों को एक्सचेंज करने के बजाय अब इन दोनों का अगर एक्सचेंज करूं तो यहां से क्या आएगा, इन दोनों का एक्सचेंज करूं तो ए सी, और यहाँ पे क्या आएगा बी बी, और यहाँ पे क्या आएगा ए डी के बराबर, ठीक है ना। अब मैं ऐसा भी तो कर सकता हूँ, इन दोनों का एक्सचेंज करूं, अब इन दोनों का एक्सचेंज करूं तो यहाँ पे ए आ गया, तो यहाँ पे क्या आएगा बी सी, एंड यहाँ पे आपके पास क्या आएगा बी डी आ जाएगा, ठीक है ना। ये वाले हमने केसेस ली, और भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। देखो ए ए बी बी और यहाँ पे हमने क्या ले लिया सी सी, इन दोनों को ले लूं, इन दोनों को ले लो, इन दोनों को ले लो, तो यहां से क्या बन जाएगा, देखो ए बी आ गया, जरा ध्यान दे ए बी, और उसके बाद में क्या आएगा बी सी आ गया, उसके बाद में क्या आएगा ए डी आ गया, ये वाला केस ये वाला बन गया। अच्छा ऐसा भी तो हो सकता है ए तो ए बी है ही, बी सी आ गया और यहाँ पे मैं सी को इधर भेज दूं तो यहाँ पे क्या आएगा ए बी आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे मैं क्या लेता हूं ए डी बी डी ले लूं, यहाँ पे बी डी लूं तो यहां से अगर मैं बी डी लेता हूं, जरा ध्यान दे, तो ए को इधर की तरफ जाना पड़ेगा, ठीक है, डी इधर की तरफ आएगा तो ए को, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा ए सी, ठीक है ना। तो ये वाला पेयर कहीं पे मैच नहीं कर रहा है।
अब देखो ये वाले पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बना दी। अब देखो यहाँ पे आपके पास ए सेम आ रहा है, तो ये तो क्या होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा, तो ये तो होगा नहीं ऑप्टिकली एक्टिव, ठीक है ना। इन दोनों में ये दोनों पेयर सेम आ रहे हैं, अगर ये दोनों पेयर सेम आ रहे हैं तो इसका मतलब ये भी क्या होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव, ये भी ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। अब बात करते हैं इसमें बीबी सेम आ गया और बीबी सेम आ गया तो इसका मतलब ये भी ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा, ठीक है ना। इसमें ए सेम आ गया, ठीक है ना, ये भी ऑप्टिकली, तो इसमें से तो कोई ऑप्टिकली एक्टिव है नहीं, ठीक है ना। बात करते हैं इनकी, इन दोनों में देखो इसमें कोई पेयर सेम नहीं और इसके एलिमेंट भी सेम नहीं, तो इसका मतलब ये वाला क्या होगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ठीक है ना। और सेम इसमें भी ऐसा कुछ नहीं है भाई, पेयर सेम नहीं, तो इसका मतलब ये भी क्या होगा, ऑप्टिकली एक्टिव। तो दो ऑप्टिकली एक्टिव, लेकिन इसकी मिरर इमेज को भी तो कंसीडर करना पड़ेगा। अगर ये एक्टिव ऑप्टिकली एक्टिव, इसकी मिरर इमेज भी है तो इसके दो होंगे और इसके भी दो होंगे, तो टोटल ऑप्टिकल आइसोमर जो होंगे वो कितना आएंगे, ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर जो आएंगे कितना आएंगे, चार के बराबर आ जाएंगे, ठीक है भाई, जिसमें चार आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो थर्ड वाला देखिए, देखो थर्ड वाले में क्या कह रहा है, जरा ध्यान दीजिए। यहां पे आपको प्रॉब्लम ये पूछी है, ठीक है, the general formula of polythionate ion, polythionate ion का जनरल फॉर्मूला कितना दे रखा है, एस एन प्लस टू और ओ सिक्स माइनस टू दे रखा है ये वाला। अब इसके स्ट्रक्चर की बात करूं तो इसका स्ट्रक्चर ये वाला बन जाएगा, एस डबल बॉन्ड ओ, तो यहाँ पे क्या है ओ माइनस, और बाकी एस एन बचे कितने, एन बचे, क्योंकि दो तो एस डबल बॉन्ड के साथ चले जाएंगे, तो यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे क्या आएगा, ओ माइनस आएगा, ठीक है। ये वाला स्ट्रक्चर बन जाएगा S N plus two, N total यहाँ पे आएगा, टोटल सल्फर के एन इधर और दो एस इधर की तरफ चल जाए, ठीक है ना। आपको क्या भाई, is the average oxidation state of S atom in polythionate ion is equal to bond order SO. अगर मैं एसओ का बॉन्ड ऑर्डर निकालूं ना, इस एसओ का, तो बॉन्ड ऑर्डर का फॉर्मूला होता है sigma plus pi by sigma, ठीक है ना, ये वाला होता है। सिग्मा वैल्यू कितनी आ रही है इसमें, एक दो और तीन आ रही, तीन प्लस पाई कितना आ रहा है, एक दो आ रहा है, प्लस साथ में आपके पास सिग्मा कितना आ रहा है, तीन आ रहा है, तो ये अपने पास कितना होगा, फाइव बाई थ्री होगा। ये तो क्लियर हो गया। अब ये बॉन्ड ऑर्डर की वैल्यू जो दे रखी है ना, यहाँ पे बॉन्ड ऑर्डर की वैल्यू दे रखी है वो एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट के बराबर दे रही है, एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट के बराबर, ठीक है ना। बॉन्ड ऑर्डर की वैल्यू कितनी आ रही है, five by three, that will equal to, अब देखो यहाँ पे वैसे ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ रही है, प्लस फोर आ रही, ठीक है ना, नहीं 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 देखो माइनस दो माइनस दो प्लस एक प्लस फाइव आ रही है, और यहाँ पे कितनी आ रही है, प्लस फाइव, ठीक है ना। और बाकी बीच में जितने भी सल्फर होंगे उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आएगी, जीरो, तो यहाँ पे कितनी आएगी, प्लस फाइव, प्लस फाइव दो बार, प्लस बाकी की सभी कितनी आएगी, जीरो। अब टोटल नंबर ऑफ एटम्स कितने सल्फर के, एक और दो और एन बीच में, तो टोटल कितना आएगा, एन प्लस टू के बराबर। तो यहां से आपके पास कितना आएगा, फाइव बाई थ्री। मैं इसको यहां पे कैलकुलेट कर लेता हूं, five by three that will equal to अपने पास कितना आएगा, ये कितना होगा टेन, सॉरी यहाँ पे ten divide by N plus two आ गया, ये दोनों कैंसिल आउट हो गया, तो यहां से कितना आएगा दो, तो यहां से एन प्लस टू की वैल्यू कितनी आएगी, सिक्स के बराबर, तो एन की वैल्यू आपके पास कितनी आएगी, फोर के बराबर आएगी। तो इसमें एन की वैल्यू पूछी थी, तो एन की वैल्यू आपके पास कितनी आएगी बेटा, फोर के बराबर आ जाएगी, ठीक है ना। तो इसका आंसर फोर्थ आ जाएगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट चलिए, फोर्थ वाला problem, the number of hydrogen bond in, simple सा प्रॉब्लम है, आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना। तो ए एंड टी के बीच में तो क्या होता है, दो हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है ना। एंड सी एंड जी के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं, आपको बताने की जरूरत नहीं। तो आपको ग्वेनिन एंड साइटोसिन के बारे में पूछा है ना, तो इसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड कितने होंगे बेटा, तीन के बराबर हो जाए, ठीक है। चलो, thank you very much.